नीती ने होस्पिटल में ली परी की जान, राजिव ने देख लिया नीती को होस्पिटल में, पर नीती सीरियल का करंट रेक काफी मज़ितार चल रहा है, ऐसे में राजिव और परी की शादी में भी आ रहे हैं बहुत सारे उतार चड़ाव, शादी तक बात पहुची रही थ माता रानी का हाथ जिस वजह से हमेशा माता रानी परी की जान बचा ही लेते हैं और इस बार भी कुछ ऐसा ही हुआ नीती ने लगा दी है पूरे घर में आग बेबे ने भी दिया नीती का साथ ऐसे में आप आने वाला है एपिसोड में बहुत वड़ा ट्विस्ट और आने व हॉस्पिटल में एडमिट किया वही राजुप भी कर रहा है डॉक्टर से जगडा कि आप मेरी परी को जल्दी ठीक कर दो और उसे बचा लो जहां दूसरी और चंदरिका को पता चली नीती की सच्चाई और नीती को दी चंदरिका ने धमकी और कहा तुमने ही पुरे घर मे आग लगाई है ना सिर्फ यही नहीं आगे और भी बड़े ट्विस्ट और शौकिंग ट्रॉक्स आने वाले हैं दरसल हॉस्पिटल में किया है परी को एडमिट और वही नीती जा पहुची फिर से परी का खात्मा करने परी का गला दबाते हुवे उसे मारने की कोशिश करी वही नर्स आ जाती है और तुरंत गिर्गिट की तरह नीती अपना स्वभाव चेंज कर लेती है और कहती है परी को कि तुम जल्दी से ठीक हो जाओ ये सब देख लेता है राजिव और राजिव तुरंत ही नीती को परी के रूम से बाहर लेके जाता है और कहता है कि तुम इस जोस्पित्टल में क्या कर रही हो वही निती राज्यव के साथ बिताए हुवे प्यारे पल को याद करती हैं और कैसे तुम्हारा प्यार सच्छा नहीं था अगर तुमपहारा प्यार सच्छा होता तो इतनी जल्दी move on नहीं कर लेते क्या इतना कमजोर है तुम्हारा प्यार वेल परिनिती पे आने वाला एपिसोड काफी इंट्रस्टिंग होने वाला है इसलिए परिनिती सीरियल देखना ना भूलेगा सिर्फ कलर्स टेवी पर और टेलेवीजियन से जुड़ी हरेक अपडेट पाने के लिए बॉली तड़का 24 चैनल को सब्सक्राइब करें